Hello everyone, welcome to StudyIQ Judiciary. I am Shrimi Srivastava और आज के इस पर्टिकुलर सेशन में हम सीखेंगे कि कैसे ड्राफ्ट करते हैं plaint. Now very important thing जो मेंस एग्जामिनेशन में बहुत सारे स्टेट में आपसे कहा जाता है कि आप जो है plaint को ड्राफ्ट करें, और वैसे भी पता होना चाहिए जनरली कि आपको जो सिविल सूट जो फाइल होता है जिसका वेरी फर्स्ट स्टेप है आपका plaint, क्योंकि आप अपनी एप्लीकेशन देते हो, जो एप्लीकेशन अपनी शिकायत की देते हो सिविल कोर्ट में, उसको हम plaint कहते हैं। तो वो plaint आखिरकार लिखा कैसे जाता है, फॉर्मेट क्या होता है, क्या-क्या बातें उस plaint में लिखनी होती हैं, वो सारी चीजें हम आज के इस पर्टिकुलर सेशन में समझेंगे। I hope it is clear. Uh, a very good evening, Advocate Mohammad Shakir, Ashwini, Nirmal, Bharti, everyone, a very good evening. Princy Mansoori, your, I'm getting your messages, don't worry, and I'm extremely sorry for the late session. Now, without wasting time, अगर आपको इनरोल होना है StudyIQ Judiciary के लाइव फाउंडेशन बैच में तो जल्दी से जाके इनरोल कर लें, क्योंकि 12 तारीख से इसकी क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं। एडमिशंस इसके ओपन है। इस लाइव फाउंडेशन बैच के हैं यूनिक फीचर्स। आप अपने इस कोर्स को एक साल में कवर अप करोगे और आपको जो ये कोर्स मिलेगा वो 2 साल की वैलिडिटी के साथ मिलेगा। तो 24,999 में आपको ये कोर्स मिल रहा है 2 सालों के लिए। आपको ये कोर्स खरीदते वक्त प्रोमो कोड यूज करना है एस एच आर, और आपको इसी प्रोमो कोड से मिलता है मैक्सिमम डिस्काउंट, चाहे वो कोई भी Judiciary का कोर्स हो आपका। यहाँ पे आपको मिलेंगे hand written notes, lecture notes, साथ में 1100 प्लस लाइव आवर की क्लासेस, जहां पे टू वे कम्युनिकेट करके आप अपने सारे डाउट्स लाइव क्लासेस में ही पूछ सकते हैं। नॉट ओनली दिस, आपको डेली एमसीक्यूज कराए जाएंगे, आपको टेस्ट सीरीज प्रोवाइड कराई जाएगी, मेंटर प्रोवाइड कराया जाएगा जो आपको इस थ्रू आउट जर्नी में हेल्प आउट करेगा हर वो चीज में जिसमें आप फंस रहे होंगे, कैसे तैयारी करनी है, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, और साथ में, अ, अगर कहीं भी आपको लो फील हो रहा है, डिमोटिवेटेड फील हो रहा है, तो वो आपको मोटिवेट करेंगे एंड ऑल दोज के लिए आपको यहाँ पे ये मेंटर प्रोवाइड किया जाएगा। तो इतना सब कुछ आपको वो भी 2 सालों के लिए मिल रहा है सिर्फ 24,999 रुपए में, यूज करके प्रोमो कोड एस एच आर, मेरे नाम के फर्स्ट 3 लेटर्स। नाउ अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे। तो इंस्टाग्राम पे आप मुझे सर्च कर सकते हैं श्रीमी श्रीवास्तव के नाम से, सिमिलरली सेम नाम से आप मुझे सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम पे भी। कोई भी डाउट हो in respect of course, examination या फिर session, you can reach me out on both the social media handle and feel free to ask me anything on both these social media handle. Now plaint कैसे ड्राफ्ट करना है, plaint इंपॉर्टेंट क्यों है, सबसे पहला सवाल plaint इंपॉर्टेंट क्यों है।
भाई इस plaint के जरिए ही आप अपनी सारी शिकायतें लेके पहुंचते हो कोर्ट में कि भाई मुझे ये शिकायत है, मुझे ये ग्रीवेंसेस है, मुझे ये प्रॉब्लम है, मुझे ये इशू है, ये सारी चीजें आप बताते हो कोर्ट में। तो एक तरीके से आप अपनी बात कहते हो कोर्ट में इस plaint के जरिए, इसलिए plaint आपका इंपॉर्टेंट है, जो आपको रिलीफ मिलता है। अगर मान लो कोई आपके डैमेजेस हुए हैं, कोई सिविल डैमेज हुआ है आपको, तो उसके लिए आप plaint दर्ज, दर्ज करोगे, कोर्ट में जाके एक एप्लीकेशन दोगे जिसको हम plaint कह रहे हैं, जिसके माध्यम से आप अपनी बात कोर्ट तक पहुंचाओगे। तो इसमें क्या-क्या चीजें लिखनी होंगी? अब बेसिक सी बात मैंने बताई कि इंपॉर्टेंट क्यों है, इसी ज-, ये एक जरिया है जिससे आप कोर्ट को बता रहे हो कि आपको क्या ग्रीवेंसेस है, आपका इशू क्या है, राइट। अब यहाँ पे ऑफ कोर्स जब ग्रीवेंसेस और इशू की बात हुई तो आपको अपने जो, अ, फैक्ट्स हैं, जो आपकी अपनी बात है, वो तो लिखनी होगी इस plaint में। तो किस तरीके से स्ट्रक्चर किया जाता है इस plaint को वो देखते हैं। इंपॉर्टेंट है, यूपी judiciary मेंस एग्जामिनेशन में पूछा जाता है आपसे plaint लिखना कि किस तरीके से आपको plaint लिखना है। तो फॉर्मेट हम देखेंगे, उससे पहले देखते हैं कि क्या-क्या चीजें लिखी जाती हैं। देखो नेम ऑफ the court, ठीक है, कोर्ट का नाम सबसे ऊपर आता है। फिर उसके बाद पार्टीज की डिटेल्स आती हैं। उस पार्टीज की डिटेल में आपको लिखना होता है नाम, age, occupation, residence, son of, ये सारी चीजें आपको इसमें लिखनी होती हैं। नेम ऑफ द कोर्ट में in the court of dash and dash judicial magistrate first class, कोई भी सिटी और फिर आपका स्टेट का नाम आता है, राइट। Now आपको टाइटल लिखना होता है कि सूट किसका लेकर आ रहे हो, जो ये plaint है वो किसके अंडर सूट फाइल कर रहे हो, suit for injunction, suit for breach of contract, उस तरीके से एक टाइटल देना होता है आपको। फिर आपको अपने केस के फैक्ट्स बताने होते हैं कि आपके साथ क्या-क्या हुआ। तो पहले प्लेंटिफ बताएगा कि भाई ऐसा ऐसा हमारा कॉन्ट्रैक्ट था, फिर वो कॉन्ट्रैक्ट उन्होंने ब्रीच किया एंड ऑल that, उस तरीके से आपको फैक्ट्स डिटेल में लिखने होते हैं। फिर आप लिखते हो कि आपकी क्या डिमांड है, क्या प्रे करते हो आप कोर्ट से, क्या रिलीफ आप मांगना चाहते हो कोर्ट से, वो रिलीफ और प्रेयर लिखनी होती है plaint में। और लास्ट में वेरिफिकेशन और सिग्नेचर्स होते हैं। तो ये कुछ बेसिक कंटेंट है जो आपको लिखना है plaint में। अब एक बार ये सारी चीजें आपको और क्लियर होंगी जब आप फॉर्मेट देखोगे। तो plaint का फॉर्मेट देखो यहाँ पे कि यहाँ पे सबसे पहले मैंने क्या बताया आपको कि नेम ऑफ द कोर्ट आएगा। तो in the civil court at Saket Nagar Delhi suit number so and so. अब वो 2020 यहां नहीं आएगा, वो अभी पीपीटी में ऐसा हो गया, वो यहीं पे आएगा 2020, ठीक है। तो यहाँ पे, अ, आपका सबसे पहले आएगा कोर्ट का नाम, यहाँ पे ये नहीं आएगा, कोर्ट का नाम आएगा ऊपर सीधे, ठीक है, और at Saket Nagar Delhi suit number so and so, ठीक है। फिर आती है पार्टीज की detail, mister X house number residence क्या नंबर है, वो कहाँ के रहने वाले हैं, दिल्ली, डॉट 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 करके आएगा प्लेंटिफ, और फिर यहाँ पे बीच में लिखा जाएगा versus mister Y so and so कहाँ कहाँ पे रहते हैं वो लिखोगे आप। इसमें बेसिक डिटेल्स भी, एज वगैरह भी लिख सकते हो, ऑक्यूपेशन वगैरह भी लिख सकते हो। डॉट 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 करके यहाँ पे आएगा डिफेंडेंट।
डिफेंडेंट, ठीक है, डॉट डॉट करके सामने आएगा डिफेंडेंट। नाउ टाइटल क्या है? Suit for injunction on the use of unused land as a dumping area, this is the title. और ये टाइटल आपको उसके नेक्स्ट टू लिखना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या लिखना है कि name of the court, in the court of dash dash at Saket New Delhi, suit number so and so, parties की उसके बाद डिटेल लिखनी है, डॉट डॉट करके प्लेंटिफ इधर और डिफेंडेंट इधर करके लिख देना है, ठीक है। उसके बाद सूट फॉर टाइटल लिख दिया आपने, suit for injunction on the use of unused land as a dumping area. अब यहाँ पे pointer wise point number one two three four इस तरीके से आप अपने फैक्ट्स बताओगे केस के कि प्लेंटिफ क्या कहना चाहता है, ठीक है, वो अपने वाद में क्या कहना चाहता है। इसमें क्या लिखेगा सबसे पहले, that the plaintiff is a resident of Malviya Nagar New Delhi and the defendant is a neighbour of the plaintiff, वो प्लेंटिफ का नेबर है। Unused land is near the house of plaintiff which is used by residence number B 106 defendant as a dumping yard for waste material of her house. भाई अपने घर का कूड़ा कचरा वो उधर डाल रहा है। अब यहाँ पे देखो बेसिक डिटेल्स दी जा रही है यहाँ पे, भाई लड़ाई जो है वो शुरू कहाँ से हुई, मसला जो है वो शुरू कहाँ से हुआ, उन सबको आपको पॉइंटर्स में लिखना है जो रेलेवेंट है केस के लिए, right. Now that the fact, अब देखो यहाँ पे बार बार जो सेंटेंस यूज हो रहा है वो ये ऐसे यूज हो रहा है that the fact, ठीक है, अगेन that the court, ठीक है। तो इस तरीके से ही आपको पॉइंटर वाइज में लिखना होगा, अपनी सारी डिटेल्स जो केस की हैं, बेसिक फैक्ट्स जो केस के हैं वो आपको इस तरीके से मेंशन करने होंगे। That the defendant was all time throwing the waste materials in the unused land, वो हर वक्त फेंक रहा है अपना कूड़ा, ठीक है। Since a very long time of being used as a dumping yard by the defendant, there is a collection of huge waste material that leads to health problem to the plaintiff. अब मसला क्या है कि वो कूड़ा फेंक रहा है बहुत लंबे समय से, तो एक पूरा, अ, ह्यूज सा वो बन गया है, पाइल्स ऑफ वेस्ट हो गया है वहां पे, उसकी वजह से वो कहीं ना कहीं हेल्थ इश्यूज हो रहे हैं उस कूड़ा इकट्ठा होने की वजह से, अगेन हाइजीन इशू हो रहा है, तो वहां पे हेल्थ, हेल्थ प्रॉब्लम हो रही है प्लेंटिफ को, इसलिए प्लेंटिफ ने ये सूट डाला है कि वो कोर्ट से आदेश चाहते हैं कि डिफेंडेंट को रोका जाए, इंजंक्शन का एप्लीकेशन लगाई है यहाँ पे कि उसको रोका जाए, रिफ्रेन किया जाए, रिस्ट्रेन किया जाए कि आप अब यहाँ पे कूड़ा ना डालें, ठीक है। बेसिक सी प्रॉब्लम ये है। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको फैक्ट लिखने हैं। Now that the court has jurisdiction on the matter to fix an injunction on the use of unused land. अब यहाँ पे आपको ये बात ध्यान रखनी है कि एक पॉइंट इनकलकेट करना है जुरिस्डिक्शन का भी। ये तो बेसिक डिटेल्स ही दी आपने फैक्ट्स की, फैक्ट्स की, अ, केस के फैक्ट्स की। अब यहाँ पे आपको जुरिस्डिक्शन के बारे में भी डिटेल में थोड़ा एक पॉइंट जुरिस्डिक्शन पे भी लिखना होगा कि भाई जो कोर्ट में आप लेकर आए हो अपनी एप्लीकेशन, वो कोर्ट के पास क्षेत्रफल है, उस कोर्ट के पास जुरिस्डिक्शन है इस मैटर को डिसाइड करने के लिए, ठीक है।
Now lastly आप क्या लिखोगे, प्रेयर लिख दोगे। क्या प्रेयर है कि हम चाहते हैं कि आप एक इंजंक्शन की डिक्री पास कर दें और उसको रिस्ट्रेन करें कि अब से वो कूड़ा वहां पे ना डाले, यही प्रेयर है प्लेंटिफ की। तो यहाँ पे it is prayer that a decree for injunction is passed in the favour of plaintiff against the defendant and some other relief as the court thinks fit. और जो भी कोई रिलीफ कोर्ट को ठीक लगती है वो रिलीफ यहाँ पे कोर्ट ग्रांट कर दे, ठीक है। बेसिक सी बात। यहाँ पे आपको लिखना होगा प्लेस मालवीय नगर, इसके सामने आपको लिखना होगा सिग्नेचर, यहाँ पे इसके सामने सिग्नेचर आएगा अभिनव शर्मा जो भी नाम है, मिस्टर एक्स था हमारे केस में, ठीक है, जो नाम होगा वो नाम लिख दोगे आप यहाँ पे, डेट लिख दोगे यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये अपना फॉर्मेट होता है आपका plaint का। डेट लिख दिया आपने, उसके बाद प्रेयर के बाद आपने वो सारी इंफॉर्मेशन लिखी, नेम, प्लेस, कहाँ प्लेस क्या है वो, सिग्नेचर और डेट लिखा। दोबारा आपको फिर आपको इसको वेरिफिकेशन को लिखना होता है कि जो भी पॉइंटर्स आपने ऊपर लिखे, point number 1 2 3 4 5, they are true to your knowledge, आप उसमें से कुछ भी झूठ नहीं बोल रहे हो, जो कुछ बोल रहे हो वो सच बोल रहे हो, इस बात का वेरिफिकेशन होगा। That in the above name plaintiff do hereby verify that कि जो कंटेंट है पैरा नंबर 1 2 3 4 के are true to my knowledge and the content of remaining paras are according to a legal advice from my advocate which I believe to be true. और बाकी जो पैराग्राफ जो मैंने लिखे हैं वो, अ, मुझे लीगल, मेरे लीगल एडवाइजर ने जो है सजेस्ट किया है और वो ट्रू टू my knowledge है, वो मैं उसको सही मान कर रहा हूँ, मैं उसको बिलीव कर रहा हूँ कि वो बात जो है सही बताई है, उसको जो एडवाइस है वो सही है। तो यहाँ पे इस तरीके का एक वेरिफिकेशन लास्ट में देना होता है। उसके बाद प्लेस लिखनी होती है मालवीय नगर, उसके ठीक सामने, अ, सिग्नेचर होते हैं और यहाँ पे आपका डेट लिखी जाती है। तो ये फॉर्मेट होता है आपका, अ, plaint का। Now this is very important, jurisdiction वाला पॉइंट लिखना है आपको, रिलीफ लिखना है, वेरिफिकेशन लिखना है, साथ में डेट और साइन सिग्नेचर वगैरह का ध्यान रखना है, प्लेस, अ, अ, कहाँ पे हो रहा है वो लिखना है आपको, और फैक्ट्स ऑफ the case लिखना है, और स्टार्टिंग में आपको in the court of dash and dash वो लिखकर, अ, पार्टीज का नाम अगर एग्जाम में दे रखा है तो पार्टीज का नाम लिखो, नहीं दे रखा है तो एक्स वाई जेड करके डिनोट करो। अपने आप से प्रिज्यूम मत करना, पेपर कुछ स्टेट्स में अपने आप प्रिज्यूम करने की वजह से जजमेंट राइटिंग में plaint वगैरह में डिस्क्वालीफाइड हो जाते हैं। सो माइंड it कि आपको जो है अपनी तरफ से ओवर प्रिज्यूम चीजें नहीं करनी है, जो आपको पेपर में फैक्ट्स दिए हैं उसके हिसाब से ही आपको plaint draft करना है या फिर जजमेंट राइटिंग करनी है। So I hope it is clear, I hope समझ में आया होगा कि what is the format of your plaint. Now एक वेरी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, ठीक है, अ, Ashwani, I will be giving you my Telegram link, don't worry. अ, एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट की StudyIQ लेकर आया है आप सबके लिए एक लाइव फाउंडेशन बैच, और इस लाइव फाउंडेशन बैच में है यूनिक फीचर्स, जैसे कि आपको मिलेगा यहाँ पे 1100 प्लस घंटे की लाइव आवर्स। अगर आप लाइव क्लास अटेंड नहीं भी कर पाते हैं किसी वजह से तो आप उसकी रिकॉर्डेड क्लासेस देख सकते हैं। लाइव बैच का यूनिक फीचर ये भी है कि आपको जो है मेंटर्स प्रोवाइड किए जाएंगे जो आपको हेल्प करेंगे इस पूरी जर्नी में, और ये जर्नी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। और इस पूरी जर्नी में आपको बताया जाएगा इन मेंटर्स द्वारा कि कैसे आपको अपनी स्ट्रैटेजिकल तैयारी करनी है। जहां पे भी आप लो फील करेंगे, डिमोटिवेटेड फील करेंगे, ये मेंटर्स आपको मोटिवेट करेंगे इस पूरी जर्नी में। एट द सेम टाइम ये मेंटर्स आपको टाइम स्केड्यूल्स भी बताएंगे कि इस तरीके से आप अपना टाइम मैनेज कर सकते हैं प्रिपरेशन के दौरान। नॉट ओनली दिस, आपको हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे इस लाइव फाउंडेशन बैच में। एट द सेम टाइम आपको लेक्चर्स नोट प्रोवाइड किए जाएंगे क्विक रिविजन के लिए, जो आपको एग्जाम से पहले हेल्प करेंगे। एंड साथ में डेली एमसीक्यूज प्रैक्टिस कराई जाएगी कि आपको कितना समझ में आ रहा है। नाउ लाइव बैच की सबसे मजेदार बात यह होती है कि आप टीचर से कनेक्ट होके टू वे कम्युनिकेट करके आप अपने सारे डाउट्स लाइव क्लास में ही पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे इसके बैचेस जो, इसका जो बैच है वो स्टार्ट होने वाला है 12 जून से। अब सिर्फ कुछ ही दिन बाकी हैं, एडमिशंस ओपन हो चुके हैं, जल्दी से जाके अपने आप को एनरोल करें। अब एनरोल कैसे करना है, वेबसाइट पे जाएं StudyIQ Judiciary के, यहाँ पे आप देख सकते हैं लाइव फाउंडेशन बैच आ रहा है, बाय नाउ करो। अब इस कोर्स को खरीदने के लिए अगर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए, चालीस हजार रुपए का यहाँ पे कोर्स दिखा रहा है, अगर आपको इस कोर्स को खरीदते टाइम मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए तो यूज करें प्रोमो कोड एस एच आर। तो कूपन कोड एस एच आर जैसे ही आप लगाओगे, मेरे नाम के फर्स्ट थ्री लेटर्स जैसे ही आप अप्लाई करोगे, आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपको ये कोर्स मिल जाएगा चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। अब ये चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपको ये कोर्स मिलेगा दो सालों के लिए। एक साल में हम आपका कोर्स कंप्लीट करा देंगे और आपकी यहाँ पे क्लासेस दिन में दो होंगी, फोर पी एम ऑनवर्ड शाम को चार बजे से आपकी दो क्लासेस होंगी, एक होगी मेजर लॉ की, एक होगी माइनर लॉ की, और इस तरीके से हम आपका पूरा कोर्स एक साल में कवर अप करके देंगे, चाहे फिर आप किसी भी स्टेट Judiciary को, स्टेट Judiciary को टारगेट कर रहे हैं। तो मैक्सिमम डिस्काउंट लेने के लिए do not forget to use the code S H R और जल्दी से जाके एनरोल करो क्योंकि इसकी फर्स्ट क्लास स्टार्ट होने वाली है ट्वेल्थ जून से और अब सिर्फ ही कुछ दिन बाकी हैं। सो, कोई भी डाउट हो तो आप मुझे रीच आउट कर सकते हो टेलीग्राम चैनल पे या इंस्टाग्राम पे आप मुझे सर्च कर सकते हो। तो यहाँ पे यू कैन सी कि, uh, in respect of your Telegram and Instagram, तो ये है हैंडल आपका टेलीग्राम और इंस्टाग्राम का। कोई भी डाउट हो तो you can reach me out, Shrimi Srivastava के नाम से आप सर्च कर लेना टेलीग्राम पे और इंस्टाग्राम पे। और अगर आपको कोर्स के बारे में कोई भी डाउट हो रहा हो तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं वो मुझे रीच आउट कर सकते हैं दोनों ही प्लेटफॉर्म पे अपग्रेड कराने के लिए अपना कोर्स लाइव फाउंडेशन बैच में। और उसमें भी अगर आपको, अ, अगर आपको लाइव बैच लेना है या कोई भी दूसरे Judiciary के कोर्सेज लेने हैं तो यूज करें प्रोमो कोड एस एच आर, जिससे आपको मिलता है सबसे ज्यादा डिस्काउंट। तो कोड है आपका एस एच आर, मेरे नाम के फर्स्ट थ्री लेटर्स इस्तेमाल करके पाएं सारे ही Judiciary कोर्स पे StudyIQ में maximum discount. So this was all from my end, thank you so much for watching.